शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जब आप तुमनों भावियां मुझे निली तो फिन आप बहुत खुश थी फिर आप दोनों ऐसा कैसे कर सकते हैं आर्थी आप जानते हैं कि तुम्हें इस बात का बहुत दुख हुआ है लेकिन हम बैसा भापी तुम्से कम आप तो आप ऐसा मत करिये अब तो बंद कर दो मेरे भाईयों का साथ देना अब तो बंद कर दो उनकी गल्तियों को छुपाना मुझे तो खुछ समझ में नहीं आ रहा है किया कि मेरे दोनों भाईयों को हुआ क्या है उनका दिमाग इतना कैसे खराब हो गया क्यों इतनी अच्छे दोनों पत्नियों को छोड़ कर वो रागनी दी के पीछे पड़ें पर भाबी आप दोनों को क्या हुआ है आप दोनों ने कुछ क्यों नहीं किया आप रोते गिड़ गिड़ाते गुस्सा करते कुछ भी करते पर उन्हें रोक लेते ना माता रानी आज आपने बचा लिया आरती ने कुछ नहीं सुना आर्थी, देखो, रोखा तो उसे जाता है ना, जो रुपना चाहता है, लेकिन अगर किसी ने मन ही बना लिया है तो, तो फिर कोई यह उनी दो, क्यों बार बार आप हमें वो सब याद दिला रही हैं, कि कैसे वो रागनी हमारे पतियों फे वो तोना तोटका करके, हमारे पति कि भाईयों हमसे चीन रही है, उफ कीरती इतनी ओवराग्टिंग मत कर, पकड़ी जाएंगे भाबी, आप ऐसा मसोचिए, अब बस अभी ये सोचो कि ऐसा क्या करें, कि वरुन भया और अभय भया उस रागनी के पास ना जाए, इससे पढ़े कि बहुत देर हो जाए इसके भाई है वरुन जी और अभ है, और इसे अब भी हमारी फिकर हो रही है भाबी, मुझे तो सच में बिल्कुल अच्छा नहीं नगा ये देखे कि वरुन भया भी आभी भी वो रागनी भी का हाथ पकड़ के बैखे हुआ है, क्या? ये भगवान, आर्ती यही है, कैसे रोकूं इसे? कीरती अब कोई नहीं मुसीबत मत खड़ी कर देना आर्ती, एको तुम चिंता मत करो अब ऐसे मैबाद करती हूँ तुम देखना सब ठीक होगा यहां कभी कुछ चीग नहीं होगा मैं जानता हूँ नगा शुरू से यही होता है मेरे साथ, इस घर में, तंग आगया हूँ मैं, यहां पर कोई नहीं है मेरा और आज, आज रागनी तुम मेरे साथ थी ना, इसलिए तुम पर भी तुम देखा मैंने, और वरूर मैं तुमारी तकलीफ समझ सकती हूँ शाकलीब, मुषे जानके बहुत खुशी हो रही है कि तुम अभी मेरे साथ हूँ और किसी को मेरा दड़ दिखता क्यों नहीं है हर बार अन्थ में कीर्ती सही होती और मैं गलत हूँ कितरा केला हूँ मैं, तंग आ गया हूँ, हर बार हर गलती मेरी नहीं है फार्ल, शान्त हो जाओ तुम, यह लोग, तुम अशा पानी पीलो थांक यू ना गुस्सा करोगे कि तुमारी तव्यक खराब हो जाएगी ना जब भी हम एक नही रिष्टे में जुड़ते हैं, तो आप उस रिष्टे से क्या चाहते हैं साथी से थोड़ा सा प्यार, थोड़ी इज़त और बस थोड़ा सा सुकून लेकिन राग्दी मुझे अपने साथी से ऐसा कुछ भी नहीं मिला बिली तो बस ये वफाई बिली, वो तो तुम अच्छे से जानती हैं तरस गया हूं, तरस गया हूं जरा से प्यार, जरा सी इज़त के लिए तो भी बताओ राग्दी, क्या मैं कुछ जादा माग रहा हूं, क्या मैं कुछ जादा माग रहा हूं क्या क्या इन चीजों पे मेरा जरा सा भी हक नहीं है क्यों हूं मैं तरह अकेला, क्यों? तुम बिल्कुल अकेले नहीं हो गरो, मैं तुम्हारे साथ हूं, मेरा प्यार तुम्हारे साथ है और हर चीज पर तुम्हारा हक है तुम सच कहरे हो रात्मी? फिर से मेरे साथ कोई मजग? अब कोई मजग नहीं, अब सिफ सच मैं नहीं साथ हूं नहीं तुम्हारे साथ हूं और तुम्हारे साथ हूं आवा, तुम्हारा सहारा है तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता, कोई भी ने, कोई भी ने कोई भी नोक backwards सकता हु, नम्हारा किया मतलब ही हम अब मतलब ही मैं तुम्हारे बार में क्या अफिल करता हूं तो थो भी अब वही बस? फेली कैसित हूं कि मैं मररanız गया हा रागनी अबने चकर्लिया है मुझे मेरी रागिनी नाम की मुसीबत नहीं, सब के लिए मुसीबत बंती जा रही है, मुझे तो डर इस बात का है कि कहीं कीर्थी हुस्से में आकर कुछ करबर ना करते हैं, एक काम करती हूँ, खुद ही जाकर देखती हूँ कीटी, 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 क्या हो यह तुझे तो इतने गुस्से में कहा जा रही है, क्योंकि हमें यह समझने आ रहा दीदू कि आप किस मिट्टी की बनी है, हाँ, माना, यह था हमारा प्लाद, पर दीदू, I'm sorry, अब बरुन जी को हम इस नाटक में और आगे बढ़ने नहीं दे स चोगे हो, उसके बात तू ऐसे कैसे तू? हमारे पती रागनी की मनजिल नहीं है, आपको लग रहा न है कि सब बढ़िया चल रहा है, मनजिल के करीब है, पर ऐसा नहीं है, यह रागनी जब वरुन जी के साथ लिप्टा लिप्टी करती है तो हमसे बरदाश्च नहीं होता ह और उसके हिम्मत कैसे हुई, हिम्मत कैसे हुई हमारे पती के साथ, उस... किर्थी! किर्ती, किर्थी!川 corr!!! तेख मुझे पता है कि तू यसोप बहुत गुस्से में और अपनी बेहन को ऐसे दुस्ते में देखकर मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है तो इस वक्त बात हमारे घर की है कीटी दीदू हमें और कुछ नहीं सुनना हमने क्या दिया नहीं सुनना हमारी तरफ से अब बस कीटी पीज मेरी बात सो दीदू हम आपसे छोटे और आप हमसे बहुर जादा समझते पर इतना तो हमें भी समझ में आ रहा है कि ये खेल अगर आपने अब ही नहीं रोका न वो इसका नुकसान सिर्थ आपको होगा ये कीटी भी ना कितनी जल्दी खमरा जाती है सब कुछ ठीक होगा कमसे का मभाय को तो पता है कि रागीनी को कैसे हैंगल करना है और ये कीरती जो वरुन जी पर खटेगी ना अथा में अब वरुन जी कैसे इसे समालेंगे अब जब बेटा अधर घर में इसा कोब भवन की तरह अंधेरा हो ना इसका मतलब याज तेरी वीवी तुझे बहुत पीठेने वाली सुंबल जाओ चुछ निकल ले याँसे जब भाग अच्छ जब रागनी से लपटना था तो रोकी ने रोकिया जा रहा था आप और आप मा, मम्मी, चर्ची जी, नौनी जी, दाजी जी सब याद आ रही है आपको आपको तब नहीं डियर लगा जब वहां पर रुवांस कर रहे थे और आज अपनी बीवी के साथ जिसके साथ साथ फेरे लिये आपने उसे कहरें रुको क कि भूप रुक्रीज हों आपको हम दिखाते क यहर अहन कर पागा को अग्यों कि अलग जाता तो अThen हुन हम आपको पागली लगें हुझे क्यों आपको परमनी हुह तो थे अपको अपको हम दिखाते हैं कि ए यह आपको पागव junior स्मांटेश अव्यप्र लगेगा! लग जाएगा वो! पानुच एरूचि है! अब में रुके! मैं.. मुप्रोण बच जा.. ओँबल.. किर्थी बच.. किर्थी बच.. बच.. टाइम आउट.. टाइम आउट.. बच रगया.. किर्थी.. मेरी बास समझे.. कोशिश तो करो उस रागनी कौंपे शक हो जाता वो कबसे हम पर नजरे गड़ाए बैठी है इसलिए मुझे इसलिए इसलिए अब हमें कुछ नहीं सुनना आप आप बस अभी इनाटो को और नहीं करेंगे इती मैं बीच में ऐसे कैसे और वारूंजी हमने कहो न आको ना कसम ह हमारी है तो तुमने बशालिया कि लिगन अब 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 क्या होगा तो विचारा केला पहस गया ना उस रागनी के साथ अरे ये बहनों की जोड़ी आज अकेले बरन भाए है उनकी ना तब बैठीक नहीं है अजकर प्टानी किस गंदी चीज का असर हो गया है हमें आर्ती से नला है तो जाओ ना मिल लो ना मैं आर्ती को यहां लेकर आने वाली हूँ ना तुम्हे वहां लेकर जाओ अगर जाओ आपय के साथ डेट पर जारे हैं वैसे जिन्हें इस बात की शरम आनी चाहिए उन्हें तो कोई परवाई ही नहीं नहीं है तो मैं बुरा क्यों ही मानों अच्छ टीक हो ना पतानी, किसकी बोडी नजर लगदे मुझे? मेरे, मेरे पैर में मोज जा गई. आप जित. आप जित. अब है, मैं चलनी पाऊँगी. आप जित. प्लीज मुझे अपनी बावर में लेगा, जाहिए तर्द कम होगा. आप जित. आप जित. आप जित. दीदू. दीदू. यह मुसीवत कैसे पलट गी हमने सोचा ही ने. और आपकी जाल आप भारी पड़ गई. बेचारा अब रहे, इस सारे मुसीवत का बोजना उसे उठाना पड़ गई. यह मुसीवत हमारे गले से उतरके उसके गोद में जाकर बैठ गई. यह जीदू. यह जीदू. यह जीदू. हमें लगता हमने बहुत सही किया है. वरुन जी को कसन दे के बांद दिया. अब आप सोची किया आपको क्या करना है. देखिए. क्या क्या हो रहा है? अजर मेरी नजार ही नहीं पड़ेगी तुम पे, तो तुम कुछ भी फेंके बारा सर नहीं फोड़ोगी. इतना तो भरोजा आए मुझे तुम पे. इतना भी मॉलो सामत कीजी. यूजिए अब आपका सर कभी भूच सकता है. तुम गुस्ता हो. ये तो कॉफी देट से उनता ही तुमारे चाहरे बाद दिख गया था. पर इतना? तो क्या करती? खुशी-खुशी क्या तालिया बजाती? अपने पती को दूसरी ओरतों को अपने गोध में उठाता देखकर. ओरती? ओ हलो, एक ही ओरत थी. वो भी मैंने मजबूरी में उठाया है. मजबूरी? ओ-ओ-ओ-ओ! अच्छा! आपके चहे पर जो खुशी टपक रही थी ना? वो देखकर तो बिल्कुल भी नहीं नग रहा था. ये सब आपने मजबूरी में किया होगा. तो एक काम करती ना? मुझे लगता है तुम्रावने ना आई टेस्स करोना ना पड़े. चलो, दॉक्टर पर से. हाँ, हाँ! अब सारी प्रॉब्लम्स आपको मुझे ही नज़र आएंगी ना? इन लोगी बीजी नंबर वान नो. तो मैं क्या करूँ यार? वो रागिनी खिलाडी नंबर वान निकली. तुमने कैसे उसमें आउंगे मोचाने का बहाना करके कितना वारा ग्रामा करती है? जहरे दीजे. सिर्फ कंदी का ही सारा देना था ना आपको. तो आप आज़ी को बोल देते हैं, वो मदद करने के लिए आ जाती? लेकिन नहीं, नहीं. आपको तो कंदा छोड़ो. उसके सामने हीरो बनना था ना? इसलिए आपने बाहें पहला दी उसे गोद में उठाने के लिए? सही कहनी थी, कीर. मुझे नहीं उसकी बात मान लेनी चाहिए थी. की मैं अपने ही हाथ हो, किसी और की कहान ही लिख रही हो, और… कहान ही लिख रही हो? कौन सी? नहीं स्टोरी है क्या? एरो अच्छा लिखना है? चोब ये वीवी से बहुत प्यार करता हो. इन सक वेड़ में उठाता हो? क्या? क्यों है ओँ? अभे आपः अप इसे... क्या करते हैं... अभे…. अभ... ये... आप ऐसे क्यों प्यों आपःचा ही हो? अभे आपःचा ही हो मै, तुम तो अच्छा से जानते हैं मेरी पॉफेट बीगी ही? कर दो स्टार्ट होने वाला है क्यानी कि हमारा अगला कदम कि दूसरा कदम पर वो क्या है हाँ दीडू हमें भी ठीक से समझाइए कि आगे होगा क्या कि रागिनी को पक्का यकीम दुलाना हो कि उसका सच्चा प्यार अभे ही है मुआ सपारी हो ने तौसरा बर्षण करते है तो सोचो मेरा क्या हो गर तो कभी भी कही भी जा सकती हूगै पर मैं तो पती हुच हुँ ना कहीं नी जा सकता हुआ अब तो उसकी शल भी परदाश नहीं कर पाता हूँ मैं दिदू, शकल तो नहीं दिख रही, और अभय के आवाज सा लग रहा है कि वो अपनी भड़ास निकाल रहा है कि वो का नातक कर रहा है एक मिनिट, आमें सुनकर तेह कर नहीं दो, कि वो क्या कर रहा है मैंने टाय कर लिया, रागी, सब बेच वाज के कहीं दूर चलते हैं सिर्फ तो मुर मैं, चलोगी पताने क्या सोच तरही है, करी मुझ पर शक्तु नहीं, नहीं कुछ भी करके से मनाना तो बड़ेगा राज के बाद, मेरा प्यार पर से भरोसा ही उठ गया था लेकिन तुम ने जब तुम और मैं कहा, इंचे हम सुनाई दिया नहीं उमीद जागी अब है, तुम सही कह रहे है हमें जिन्दगी की एक नहीं शुरुवात करनी चाहिए, जहां सिर्फ तुम, मैं और हमारा प्यार मैं चलूँगी तुम्हारे साथ तुम, तुम जल से जल ना प्रॉपटी के पेपर्स कैयार कर लो हम सब कुछ बेच के ना यहां से चले जाएंगे जहां सिर्फ तुम और मैं मैंने हमारे घर के पेपर्स पहले ही बनवा लिया थे अपस ही उस पे साइन कर दे फिर रागिनी से हम अपना घर हमेशा किलों से वापस हासिल कर लेंगे और यह मैं आज रात को यह करूंगा इसा धक्का लगएगा नो उससे इंदगी भरियाद रखेगे आज शाम जशन की शाम है पर जिस चीज का चशन है उस पर तो साइन कर लो गहले इन पेपर्स पर साइन करके हम अमारी आजादी का जशन बने हैं सिर्फ तुम और मैं लोग हमारी जिन्दगी की नहीं शुरवात करते हैं किस्मत से टकराती उलजी लकीरों को सुलज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग झाल